लेकर देश दुनिया की तमाम टॉप खबरों को लेकर हाजिर हु मैं रितेश खबरों को विस्तार से जानेंगे लेकिन उससे पहले एक नजर हेड्लाइन्स पर केरल में सीरियल ब्लाष्ट के बाद दिल्ली मुंबई यूपी में अलर्ड चर्चों की बढ़ाई गई सुरक्षा केरल के कन्वेंशन सेंटर में हुए विस्पोर्ट में बड़ा अपडेट सामने आया धमाखा करने वाले ने सरेंडर किया संयुक्त राष्ट में हाल में लाए गए इसराइल हमास संघर संबंधित एक प्रस्ताव पर वोटिंग से भारत ने बनाई दूरी दिलीश सरकार देगी बिहार के सिक्षकों को आवाज की सुमिधा सिक्षा विभाग ने मकान मालिकों से मांगा आवेदन तराग घुटाले से जुड़े मनी लॉंडरिंग मामले में गिरफतार योगेंदर तिवारी से एडी पूश ताच आगे भी जारी रखेगी अब ख़बर विस्तार से केरल के कोची में एक कन्वेंशन सेंटर में हुए सीरियल बलाष्ट के बाद राश्ट्रिय राजधानी दिल्ली मुंबई और उत्तर प्रदेश में सुरक्षा बढ़ा दी गई है एक रिपूर्ट के मुताविक दिल्ली में चर्चो और भीर भार वाली साबजनी के स्थलों पर सुरक्षा बढ़ाई गई है वहीं मुंबई में भी पूलिस अलर्ट पर है दिल्ली पूलिस ने एक बयान में कहा है दिल्ली पूलिस की स्पेसल से लगातार खूपिया एजें हुए हाई अलर्ट जारी किया है और सुरक्षा बढ़ा दी है इसराइल हमास के बीच चल रही युद्ध के कारण मुंबई के यहूदी केंद्र चवाड हाउस में पहले से ही सुरक्षा बढ़ा दी गई है उत्तर प्रदेश HDG Law & Order प्रसांद कुमार ने भी सभी जिलों को रहने का आदेश दिया है पता दी की केरल में इसाईयों की एक सभा में एक के बाद एक सीरियल धमाके हुए है जसमें एक सक्स की मौत की खबर सामने आई है इसके साथ ही बलाश्ट में 35 लोग घायल बताय जा रहे है हादसे के बाद कई बड़े देताओं की प्रतिकिडिया भी सामने आई है केरल में कलामा सेरी अस्थित कन्वेंशन सेंटर में हुए बिसपोर्ट में बड़ा अपडेट भी सामने आया है पता चला है कि कोच्ची का मूल निवासी डोमिनिक मार्टिन कलामा सेरी लाश्ट मामले में कोडकारा पुलीस की हिरासत पे है रविवार दो कुछ संदिक्द जवावों के आधार पर पुलिस ने उससे और विस्तार से पूशताच करने का फैसला किया है इसके लिए ADGP के नेत्रित्व में उच अस्तरी अधिकारी जल्द ही कोड़कारा पहुँचेंगे इसके लावा सीरियल ब्लाष्ट के अपराधी की ओर से इस्तेमाल की गई संदिक्द नीली कार की जाच में भी पुलिस को महत्तोपूर्ण जानकारी मिली है पुलिस को सक है कि हमलावर इसी कार से कर्वेंसन सेक्टर पहुँचा था जहां प्रारतना सभा हुई थी ये कार घटना के बाद पुलिस को मिली एहम जानकारी है जानकारी मिली है कि कार का नंबर भी फरजी है संयुक्त राष्टर में हाल में लाए गए इसराइल हमास संघर्ष संबंधी एक प्रस्ताव पर वोटिंग से भारत ने दूरी बनाई है ये इसराइल हमास संघर्स को विराम और गाजा में मानवीय सहायता पहुचाने से जुड़ा था इस प्रस्ताओं के पक्ष में 121 देसों ने वोटिंग की है भारत सही 44 सदस्यों ने वोटिंग से दूरी बना कर रखी 14 मुलकों ने प्रस्ताओं के खिलाफ मतदान किया भारत के रुख पर विपक्ष ने तीखी नाराजगी जताई है वहीं सरकार ने अपने स्टैंड का मजबूती के साथ बचाओ किया है मतदान से दूर रहने की सबसे वड़ी वज़ा उसने आतंकवाद को बताया है उसने दो टुक कहा है कि आतंकवाद की कोई सीमा, राश्ट्रियता या नसल नहीं है दुनिया को आतंकी गतिवीदियों को जाईश ठहडाने वालों की बातों को तवज्जो नहीं देना चाहिए अब ख़वर बिहार की बिहार में नियोजित सिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने की अभी बात चल ही रही थी कि बिहार सिक्षा विभाग की वेबसाइट पर एक आवेदन अपलोड हो गया है बिहार के 4.5 लाख नियोजित सिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने की बात हो रही है अलाकि पहले सरकार की ओर से समक्षता परिक्षा पास करने की सर्थ रखी गई थी अब चर्चा ये है कि सरकार बिना सर्थ उन्हें राज्यकर्मी का दर्जा देने वाली है इस ख़बर की अभी भी आधिकारीक पुष्टी नहीं हुई है तभी बिहार सिक्षा विभाग की वेबसाइट पर सरकार ने एक आवेदन का फॉर्मेट अपलोड किया है जिसके माध्यम से मकान मालिकों और जमीन मालिकों से आवेदन की मांग की गई है जानकारी के मुताविक बिहार सरकार एक के बाद एक सिक्षकों के लिए बड़े तोहफे का एलान कर रही है उसी करम में नितीश सरकार की ओर से सिक्षकों को आवाज किस्तुविधा मुहया कराने के बाद कही जा रही है लालू प्रसाद यादव की पार्टी आरजेडी के विधायक इन दिनों अपने विवादित बयानों को लेकर चर्चा में हैं जिन दुर्गा मा को लालू पडिवार सर्धा से पूछता है उसे राज़त विधायक फतेह बहादुर सिंग ने कालपनिक पात्र बताकर राजनेतिक गलियारे में खलवली मचा दिया है रोतास के डेडी से विधायक फतेह बहादुर ने अब सवर्ण हिंदूों को निसाने पर लिया है नाम लिये बगैर उन्होंने कहा है कि ये 10 फिस्दी हिंदू जादा खतरनाक है उन्होंने बीजेपी पर भी जुवानी हमला बोला है डेडी में कारिकरम के दोरान राजब विधायक ने कहा है कि देश के 72 परतीसत हिंदू पिषड़े हैं उन्हें अपनों से ज़्यादा खतरा है एक पार्टी लगतार हिंदूों को एक जुट होने का नारा लगाती है इसराइल और हमास के बीच चल रहे युद्ध में अब तक हजारों लोगों की मौत हो चुकी है इस बीच गाजा सीज फायर पर भारत के स्टैंड को लेकर केंदर की नरेंद्र मोदी सरकार अब विपक्ष के निसाने पर आ गई है आरजेडी प्रमुख लालू प्रसाद यादब ने भारत की विदेश नीती को लेकर केंदर सरकार पर हमला बोला है लालू यादब ने सोसल मीडिया एक्स पर लिखा है कि ये पहली बार है जब भारत ने मानवता, योद विराम और वेश्व सांती के विशेफर सबसे आगे रहने के वजाए धूल मूल रवईया अपनाया है बिहार में योजित सिक्षकों की राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए सक्षमता परिक्षा बिहार विद्याले परिक्षा समीती आयोजित करेगी सिक्षा विभाग ने इसको लेकर तैयारी आरंभ कर दी है इससे जुड़े प्रस्ताओ पर सैधानतिक फैसला हो चुका है सिर्फ अंतिम निर्ने लिया जाना है इस मसले पर सिक्षा विभाग दोरा परिक्षा समीती से संपर्ग भी किया गया है दोनों के बीच इसको लेकर कई दौर की बैठके भी हो चुकी है जिसमें परिक्षा से संबंधित तमाम पहलूओं पर विमर्ज किया गया है विभाग में भी इस पर मन्थन चल रहा है पिहार की नितीश सरकार में सहकारिता मंत्री सुरेंद्र रियादब के बयान पर सियासत तेज हो गई है उन्होंने कहा था कि अफसर गाली देने पर ही काम करते हैं और वे रोज उन्हें गडियाते हैं दरसल सुरेंद्र रियादब ने गया में एक जनसभा को संबोधित करते हुए अफसरों को लेकर बेतुका बयान दे डाला था उन्होंने कहा कि हमारी लडाई सबसे ज़्यादा अफसरों से होती है हम रोज अफसरों को गाली देते हैं यहां आने से पहले भी दो अफसरों को गडिया कर चले हैं इस विवादित बयान पर विपक्षी बीजेपी और जीतनराम मांजी की पार्टी हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा ने RJD और बिहार सरकार पर हमला किया है वही महागडबंदन सरकार में सामिल कांग्रिस पार्टी ने राजत के मंत्री से किनारा कर लिया है फुद RJD भी अपने नेता के बयान पर बैक फूट पर चली गई है बिहार में पिछले 24 घंटे में डेंगू के 381 मरीज मिलें इसके साथ ही राजे में मरीजों की संक्या 14,649 हो गई है इसमें से केवल अक्टूबर में ही 7,914 मरीज मिलें अब तक कि किसी भी साल में एक महिने में ये सबसे अधिक है पिछले वर्स अक्टूबर में 7,605 मरीज मिलें गटलब है कि अक्टूबर में ही सबसे अधिक जैंगू के मरीज मिलते रहे हैं छट महापर्व के दोरान पटना के बड़े घाटों पर ड्रोन से निगरानी की जाएगी गंगा नदी के घाटों पर सधालूओ की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए पुलिस को सिविल ड्रेस में भी तैनात किया जाएगा जबकि घाटों और पुजा शेत्रों को सुविधा जनक और घट्टा मुक्त रखने के लिए पुजा समीतियों और अस्थानिये लोग को भी सामिल किया जाएगा इस मौके पर गंगा नदी के घाटों पर नदी गस्त के अलावा बचाओ दल की टीम भी मौजूद रहेगी जो घाटों पर भीड की गतिविधियों पर नज़र रखेगी अब खबर जारखंड की बिहार लोग सेवा आयोग की सरसेटवी संयुक्त परत्योगता परिक्षा में जमसेदपूर की रहने वाली अंकिता चौधरी और आकांच्छा गुपता को सफलता मिली है स्रिक्रेशन सिन्हा संस्थान के प्रधान सचीव हरवल्लव प्रसाद की नतिनी अंकिता चौधरी ने परिक्षा में तीसरे टॉपर होने का गौरब प्राप्त किया है वहीं जमसेदपूर के CCR DSP अनिमेज गुपता की बेटी आकांच्छा गुपता ने 105 वा रैंक लाकर शहर और परिवार को गौरवान विद किया है रिम्स में OPD मरीजों को मिलेगी डायलीसिस सुभधा 31 अक्टूबर को PPP मोड पर संचालीट डायलीसिस यूनिट लाइबरेरी और अप्रेफरल कुपोशन उपचार केंदर का स्वास्त मंत्री बनना गुपता उधगाटन करेंगे इसके अलावा यल्लो फीबर वैक्सिनेशन सेंटर, ट्रॉमा एवं रेडियोलोजी सेंटर के बाहर मरीजों और उनके परिजनों के लिए बने विश्राम केंदर का भी हुद घाटन करेंगे रिम्स में नेफ्रो प्लस की ओर से संचाली डायलिसिस केंदर के सुरुवात 17 अक्टूबर को ही कर दी गई है अब 31 से OPD बेसिस पर मरीजों की डायलाइसिस सुरू कर दी जाएगी सुराब घोटाले से जुड़े मनी लांडरिंग मामले में गिरफतार योगेंदर तिवारी से ED पूश्ताच आगे भी जारी रखेगी ED कोट ने और 6 दिनों की पुलिस रिमांड अबधी बढ़ा दी है इससे पुर्व सनिवार को 8 दिनों की पुलिस रिमांड अबधी समाप्त होने के बाद योगेंदर तिवारी को अदालत में पेश किया गया साथी ED की ओर से विसेश लोग अव्योजक BMP सिंग ने और पुलिस रिमांड की मांग करते हुए आविदन किया सुनवाई पश्चात अदालत ने 6 दिनों की पुलिस रिमांड की अनुमती पुर्दान की है अदालत की अनुमती के बाद आरोपी योगेंदर को ED पुना अपने साथ ले गई इसके बाद पूछताश करेगी पुलिस रिमांड की अब दी 3 नवंबर को सवाब थो रही है उस दिन योगेंदर तिवारी को अदालत में पेश किया जाएगा अब ख़बर खेल जगत की भारत ने लखनों में इंग्लैंड के खिलाफ आई सी सी वंडे विस्व कफ 2023 के 29 मैच में पहले बल्लेवाजी के लिए नियोता मिलने के बाद 50 ओवरो में 239 रन बनाये और इंग्लैंड को जीत के लिए 230 रनों का लक्ष दिया है कप्तान रोहित सर्मा भारत के लिए सबसे अधिक रन बनाने वाले बल्लेवाज रहे रोहित सर्मा ने 87 रनों की पारी खेली रोहित सर्मा के लावा सूरे कुमार यादव ने 49 और केल राहूल ने 49 रनों की पारी खेली भारत के लिए बाकी का बल्लेवाज आज नाकाम साबित हुए इंग्लैंड के लिए डेविल विली तीन विकेट लेकर सबसे सफल बल्लेवाज रहे। उनके अलावा क्रिस वोक्स और आदिल रासी ने दो दो विकेट लिए जब कि मार्क बुड को एक विकेट मिला। भारती गेंदवाजों की नजरे जल्दी विकेट हासिल करने पर है। पर हैं और ट्रॉल हो रही हैं। प्रकास राज और दीपा महता ने भी कंगना पर तंज कसा है। अब बात मौसम के मिजाज की बिहार के कई जिलों में सुबह और साम ठंड का हैसास होने लगा है। मौसम विभाग के मुताविक 30 अक्टूबर से पूरे देश में ठंड बढ़ने की संभावना है। पठना बक्सर गया मुझपरपूर और छपड़ा में सोम बार को मौसम सामान ने बना रहेगा। इन सभी सहरों में अधिक्तम तापां 30 से 34 डिगरी सेल्सियस के आस पास रहने की संभावना है। तो ये थी दिन भर की विसेश खबरें बिहार और जारखंड समेत देश और दुनिया की तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारे चैनल दर्स न्यूज पे बने रहें और सब्सक्राइब कर लें। अगर ये वीडियो आप फेस्बूक पर देख रहें हमारे पीच को लाइक और फॉलो करना न पूलें। धन्यवाद।